तो दोस्तों, इसमें बात करने वाले स्पाइस मनी के Retailer id के बारे में। यदि आप स्पाइस मनी के डिस्ट्रीब्यूटर हैं या सब डिस्ट्रीब्यूटर हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं किस तरह आपको अपने डिस्ट्रीब्यूटर आईडी या अपने सब डिस्ट्रीब्यूटर आईडी से किस तरह आपको Retailer id क्रिएट करनी है या बनानी है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि स्पाइस मनी के डिस्ट्रीब्यूटर हैं या सब डिस्ट्रीब्यूटर हैं, वो जब भी अपनी आईडी को यानी अपनी पोर्टल से किसी भी Retailer की आईडी बनाते हैं तो उनका किसी कारण से फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है या उनको बनाने में काफी दिक्कतें आती है या उनको सही तरीके से पता नहीं पाता कि कौन कौन से यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स कंपलसरी है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर कंपलसरी नहीं है। तो यही सब जानकारी इसमें शेयर करने को बताने वाला हूँ कि आईडी बनाने में कितना टाइम लगता है और आईडी बनने के बाद कितने टाइम में आपका आईडी पासवर्ड आ जाता है। यदि आईडी पासवर्ड आ भी गया तो कितने टाइम में आईडी पूरी तरह से वर्क करता है। तो सारी जानकारी इसमें शेयर करूंगा, पूरा कंप्लीट आपको जानकारी शेयर करूंगा। यदि आप किसी कारण से आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है तो किस तरह को रीअप्लाई करना है और रिजेक्ट होने के बाद तो कहाँ पर जाता है, किस तरह को भरना है, सारी जानकारी इसमें शेयर करने वाला हूं। तो दोस्तों चैनल बने रहिए, चैनल में पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना, साथ ही में कोई जानकारी शेयर करना हो, यदि आप स्पाइस मनी का Retailer id लेना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और साथ में स्पाइस मनी का डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हैं डिस्ट्रीब्यूटर बन सकते हैं। आपको पर ट्रांजेक्शन एक रुपया कमीशन मिलेगा। यदि आप कोई भी ट्रांजेक्शन आपका रिटेल करता है तो आपको हर एक ट्रांजेक्शन पर एक रुपया कमीशन मिलेगा। साथ ही में आपको अच्छे रेट पे आपको Retailer id मिल जाएगी, बहुत ही कम रेट में आपको आईडी मिल जाएगी। और यहाँ पर आप बहुत से लोगों का ऐसा कंफ्यूजन होता है कि सब डिस्ट्रीब्यूटर में आईडी क्रिएट नहीं होता है, यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। आप सब डिस्ट्रीब्यूटर आईडी से भी क्रिएट कर सकते हैं, अपने सब डिस्ट्रीब्यूटर के अंडर में आपने सभी रिटेलर को देख सकते हैं और अपना जो कमीशन वो आपको सारी जो कमीशन मिलती है सब डिस्ट्रीब्यूटर वो आपको लाइव कंपनी के द्वारा दिया जाएगा। तो आपको सारी सुविधाएं मिलेगी। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि सब डिस्ट्रीब्यूटर में कुछ भी बेनिफिट नहीं होता, लेकिन सब डिस्ट्रीब्यूटर सब कुछ बेनिफिट होता है। आप सब डिस्ट्रीब्यूटर लेकर अच्छा खासा काम कर सकते हैं। तो चलिए फिलहाल हम टॉपिक पे चलते हैं और दिखाते हैं पर किस तरह आपको Retailer id क्रिएट करना है और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हम स्पाइस मनी के लॉगिन पेज पे आ चुके हैं। यहीं से आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड डालना, लॉगिन करना है। तो स्पाइस मनी के लॉगिन पेज यहीं से स्पाइस मनी के Retailer, साथ ही में सब डिस्ट्रीब्यूटर और डिस्ट्रीब्यूटर तीनों यहीं से लॉगिन करते हैं। इनका लॉगिन पैनल एक ही है, बस फ़र्क यही होता है कि यहाँ पर जो इनकी एजेंट आईडी होती है वो अलग अलग होती है। Retailer का अलग होता है, सब डिस्ट्रीब्यूटर का अलग होता है और डिस्ट्रीब्यूटर का एजेंट आईडी अलग होता है। तो तीनों के कोड अलग होते हैं, बस पोर्टल एक ही होता है, यहीं से इनको लॉगिन करना होता है। तो चलिए यहाँ पर फटाफट अपना हम यूजर आईडी पासवर्ड डाल लेते हैं और लॉगिन कर लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रही है स्पाइस मनी का डैशबोर्ड है। तो सबसे पहले आपको एक इंटरफेस देखने को मिलता है जो कि एक नया प्लान आया है, प्लान सी आया है, तो ये पहले आपको देखने को मिल जाता है। तो इसको यहाँ से आपको कट कर देना है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये स्पाइस मनी का पोर्टल है। तो यहाँ पर आपको डीएम मॉडल मिलता है, यहाँ से अपने रिटेल का ट्रांजैक्शन चेक कर सकते हैं और भी डिटेल यहाँ से चेक कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल यहाँ पर हम बात करने वाले हैं किस तरह आपको अपने सब डिस्ट्रीब्यूटर या डिस्ट्रीब्यूटर पोर्टल किस तरह रिटेल की अनबोर्डिंग करनी है। तो इसके लिए आपको आना होता है मनी ट्रांसफर में, चाहे आप डिस्ट्रीब्यूटर हो या सब डिस्ट्रीब्यूटर हो, आपको मनी ट्रांसफर में आना है। जैसे मनी ट्रांसफर में आएंगे यहाँ पर आपको एजेंट अनबोर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको एक, आपका एक नया टैब ओपन होता है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होता है।
ये एक नया टैब ओपन हो चुका है, इसमें आपको सारी इंटरफेस फिल करनी होती है। तो जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं तो आपको आना है एजेंट पे, एजेंट पे क्लिक करना है। जैसे आप एजेंट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आता है न्यू एजेंट, ठीक है। तो यहाँ से आपको न्यू एजेंट अनबोर्डिंग करना है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये फॉर्म आपका ओपन हो चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये फॉर्म है। उसके बाद आपको आना है नीचे, आपको यहाँ पर इंटर एंट्री टाइप में सेलेक्ट करना है इंडिविजुअल। उसके बाद आपको यहाँ पर मैं आपको सारी डिटेल बताया तो कैसे कैसे फिल करना है। यहाँ पर एजेंट का नाम भरना है जो कि उसके बैंक से रिकॉर्ड से मैच करना चाहिए। यहाँ पर उसके फादर का नेम भरना है या उसके हस्बैंड का नाम भर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मदर्स नेम भरना कंपलसरी है। इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको भरना है। यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर इसको आपको नो ही रखना है फिजिकली, तो इसको आपको नो रख देना है। यहाँ पर एजेंट डिटेल्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये यहाँ पर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। तो यहाँ पर एक बढ़िया ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप Retailer को चेक करना चाहते हैं वो पहले से स्पाइस में रजिस्टर्ड है या नहीं रजिस्टर्ड है, तो यहाँ पर चेक करते हैं। चलिए मैं आपको डेमो के लिए दिखा देता हूँ। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक नंबर टाइप करना आपको, तो यहाँ पर जैसे ही नंबर डाल के वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर, ये नंबर दिखा रहा है already registered with B to B portal, यानी स्पाइस मनी के पोर्टल पहले से ही रजिस्टर्ड है। और यदि आप न्यू नंबर डालते हैं तो यहाँ पर ये रजिस्टर्ड नहीं दिखाएगा। जैसे कि मैं कोई न्यू नंबर आपको दिखा देता हूँ, उसका वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। जैसे आप वेरीफाई करते देखिए mobile number is not available, you can proceed, यानी कि ये नंबर रजिस्टर्ड नहीं, आप इसे लगा सकते हो। उसी तरह यहाँ पर ईमेल आईडी को भी चेक कर सकते हैं, ईमेल आईडी डाल के वेरीफाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको पैन नंबर डालना है, उसके बाद यहाँ पर अल्टरनेट नंबर डालना चाहे तो डाल सकते हैं, उसके बाद नहीं डालना है तो कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ पर आपको स्टार लगा वो भरना कंपलसरी है और जहाँ पर स्टार नहीं वो भरना कंपलसरी नहीं, इसे आप छोड़ भी सकते हो। उसका आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है, जो भी आपकी कैटेगरी है जनरल, ओबीसी, एससी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके यहाँ पर मैरिड स्टेटस सेलेक्ट करना है कि मैरिड या अनमैरिड, तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जो भी आपका है। उसके बाद आता है एंगेजमेंट विथ अदर बैंक, यदि आप किसी अदर बैंक के साथ टाइप किए हुए हैं, अदर बैंक का सीएसपी चलाते हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो इसे नो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इतना भरने के बाद आपको आना है इस वाले लाइन में। यहाँ पर आपको पूछा जाता है आपका बैंक का नाम, जो भी आपका बैंक वो सेलेक्ट कर सकते हैं। बैंक सेलेक्ट करने के बाद आपको आना है यहाँ पर नीचे मिल जाता है अकाउंट टाइप, तो आपका कौन सा अकाउंट है, सेविंग है करंट है, सेविंग है तो सेविंग सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर फिल करना है। उसके बाद आईएफएससी कोड जो आपको इसमें अटैच करना है, और ध्यान रहे यहाँ पर जो फर्स्ट टाइम आप अकाउंट ऐड करते हैं वो उसी बंदे का होना है जिस बंदे के नाम पर आईडी बन रही है। उसके बाद यहाँ पर पेमेंट डिटेल सेलेक्ट करना होता है कि किस डेट को कस्टमर ने पेमेंट आपको दिया था, तो आप समथिंग जो भी पेमेंट है वो सेलेक्ट कर सकते हैं डेट को। उसके बाद आपको यहाँ पर आता है पेमेंट मोड, कि आपने पेमेंट को किस मेथड से लिया था, कैश, नेट बैंकिंग, डीटीडी, मतलब जिस भी माध्यम से लिया था वो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको आता है यहाँ पर डिपॉजिट अमाउंट, आपने आपको रिटेल कितना अमाउंट यहाँ पर डाल सकते हैं, जो भी आपका अमाउंट है डेढ़ सौ दो सौ रुपये जो भी आपका है तो यहाँ पर डाल सकते हैं। तो इस तरह अमाउंट आप डाल देंगे।
उसके बाद आपको नीचे आना है तो यहाँ पर पेमेंट डिटेल्स में लिख देना है आपको कैश, पेमेंट डिटेल्स में कैश लिख देना है। उसके बाद ये नीचे आपको छोड़ देना है और यहाँ पर सेल्स ऑफिस ये सब सबको सब सब चीज़ें आपको छोड़ देनी है। उसके बाद यहाँ पर नॉमिनल डिटेल भी छोड़ देना है आपको। उसके बाद आपको आना है इस वाले लाइन में, यहाँ पर आपको मिलता है सर्विस इंटरेस्टेड, तो इसमें आपको मिलता है A P S D M T, आप इसको रखना है बोथ। डिवाइस नेम आप किसमें चलाना चाहते हैं, हैंडल या लैपटॉप, तो आप लैपटॉप सेलेक्ट कर सकते हैं या हैंडल भी कर सकते हैं। उसके बाद आता है कनेक्टिविटी टाइप में आप मोबाइल को सेलेक्ट कीजिए जो आप डेटा देते हैं नेट कनेक्शन। उसके बाद यहाँ पर आता है आपका मतलब मंथली जो भी आपका एवरेजमेंट है यानी कि टर्नओवर, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप अगर कम है तो आपको लेस देन यहाँ पर कर देना है, कम से कम लेस देन सबसे कम वाला आपको सेलेक्ट करना है, अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद पूछा जाता है कि आप भविष्य में कितने सालों से इस अपनी सर्विस को या शॉप को चला रहे हैं, तो जो भी आपका वो सेलेक्ट कर सकते हैं। समथिंग मान लीजिए ये है हमारा 2028 चल रहा है, 2018 में किस डेट से चला रहे हैं ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद पूछता है यहाँ पर पॉलिटी पॉलिटिकल एक्सपोज पर्सन, क्या आप एक पॉलिटिकल एक्सपोज पर्सन है, यदि है तो ये, यदि नो कर सकते हैं। तो ये जो आपको भरना है कुछ डिटेल ऐसी है जो कि कंपलसरी नहीं है, अपने हिसाब से भर सकते हैं, ये कि आपको डिटेल भरना है। तो इतनी सारी चीज़ें भरने का आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। चलिए नेक्स्ट करके देख लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर शॉप का नेम भरना है, जो भी आपका शॉप का नेम है शॉप का नेम भर सकते हैं। और उसके बाद आपको आपको टोटल एड्रेस भरना है, शॉप का एड्रेस पूरा। तो जो आपके आधार कार्ड में बैक का एड्रेस है तो उसे आपको पूरा फिल करना है, पूरा एड्रेस। उसके बाद आपको पिन कोड डालना है, तो पिन कोड डालने के बाद ऑटोमेटिक आपका स्टेट आ जाएगा, आपका डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा। उसके बाद यदि यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं करंट ऑपरेशन टाइप, तो यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड करना है। यदि आप गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो गवर्नमेंट सेलेक्ट करेंगे, पब्लिक सेक्टर है तो पब्लिक सेक्टर करेंगे, प्राइवेट है तो प्राइवेट करेंगे। तो हालांकि आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है सेल्फ एम्प्लॉयड। उसके बाद अपना ओपनिंग टाइम, आप जो अपनी शॉप की ओपनिंग टाइम वो कब करते हैं तो आप टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए दस बजे से आपका ये क्लोज टाइम है, यहाँ से दस से आप पाँच बजे तक सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपका टाइम वो सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आपका वीकली ऑफ होता है संडे को तो यस करेंगे, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं किस डेट को आप बंद करते हैं। यदि आप वीकली ऑफ नहीं रखते हैं तो नो करेंगे तो ये आपका नहीं आएगा। उसके बाद आना है यहाँ पर आपको, यदि आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको टिक मार्क कर देना है और यहाँ से, और करंट एड्रेस भी आपका सेम है तो टिक मार्क कर देगा, अन्यथा आपका सेम नहीं है तो आपको फिल करना होगा। उसके बाद आना आपको हाईएस्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको सेलेक्ट करना है। आप अंडर टेन है यानी दस के नीचे हैं, जैसे कि पाँच छः सात आठ तक पढ़ाई की हो तो ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि दस के तो दस, बारह के लिए बारह, ग्रेजुएट के लिए तो जो भी आपका है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर कोर्स देता है तो कोर्स में आपको नोन सेलेक्ट करना है। यदि यदि आप आई I F F का एजुकेशन दिए तो सेलेक्ट कर सकते हैं, अन्यथा इसे नोन कर सकते हैं। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है।
इसके बाद आपका लास्ट स्टेप आता है तीसरा पेज। तीसरे पेज में आपको यहाँ पर एजेंट का फ़ोटो अपलोड करना होता है, जो कि आप सेल्फी भी कर सकते हैं या पासपोर्ट साइज भी कर सकते हो। सेल्फी में ऐसा नहीं कि सिर वगैरह टेढ़ा होना चाहिए, सिर सीधा होना चाहिए, उनका चेहरा साफ होना चाहिए, दोनों कंधे बराबर होने चाहिए। तो वो फोटो आपको अपलोड करना है, यहाँ से अपलोड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर पूछता है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी या आधार, यहाँ पर पूछता है तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर Aadhaar card, voter card, driving licence जो भी आपका है। तो फिलहाल यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पर पैन नंबर पैन नंबर पहले से पड़ा, पैन कार्ड अपलोड करना है। उसके बाद पूछता है परमानेंट एड्रेस आपको, तो उसके लिए भी आप आधार को सेलेक्ट कर सकते हैं, आधार नंबर पर डाल सकते हैं। उसके बाद पूछता है बैंक कैंसिल चेक या बैंक डिले पासबुक भी दे सकते हैं, कैंसिल चेक भी दे सकते हैं। यहाँ से अपलोड करना है। और एजेंट का फॉर्म, तो फॉर्म भरे तो सेलेक्ट कर सकते हैं, अन्यथा फॉर्म भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। फॉर्म की जगह बैंक पासबुक भी अपलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इतना उसका छोड़ देना, बाकी डिटेल आपको यहाँ पर कोई किसी भी स्टार नहीं लगा हुआ है। इसके बाद आपको डिक्लेरेशन वीडियो आपको यानी वीडियो के वैसे अपलोड करना आता है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जिन चीज़ों पर स्टार लगा वो भरना कंपलसरी, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है, जैसे कि देख पा रहे हैं। और यहाँ पर जो ये फॉर्म है ये J P G, P N G, P D F और इसमें आर अलाउड नहीं है, आर इसी में अलाउड है, सॉरी इसमें अलाउड है आपका जेपीजी और पीएनजी, इन सभी में अलाउड है, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इतना सा अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर इसको टिक मार्क करना, सबमिट बटन पर क्लिक करना। तो चलिए इसे फटाफट अपलोड कर लेते हैं, उसके बाद आपको आगे प्रोसेस दिखाते हैं। तो यहाँ पर सभी चीज़ें पूरी तरह से अपलोड हो चुकी हैं। अपलोड करने के बाद जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये रेड हो चुका है, अपलोड हो चुका है। यदि किसी कारण से गलत हुआ तो इसे आप क्लियर पे क्लिक करके दोबारा से अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर सभी चीज़ें अपलोड हो चुकी हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर फ़ोटो हो चुका है, यानी कि जो भी चीज़ें पर कंपलसरी स्टार लगा वो सारी चीज़ें अपलोड हो चुकी है। अपलोड होने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक करना है और ये जो डिक्लेरेशन आपको पढ़ लेना है, पढ़ने के बाद इसको टिक मार्क करना है। टिक मार्क करना आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पर your request has been successfully submit. तो आपका जो ये डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली सबमिट हो चुका हुआ है। इसे आप चेक करना चाहते हैं तो आपको दोबारा इस पर क्लिक करना आता है और एजेंट अनबोर्डिंग में जाना है आपको। तो जैसे इसमें आएंगे आपको यहाँ पर डेट सेलेक्ट करना होता है। चलिए यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लेते हैं और आपको सर्च पे क्लिक करना होता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपने जो ये अभी अप्लाई किया था तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दिखा रहा है, यहाँ पर व्यू क्लिक करके देख भी सकते हैं इसका क्या स्टेटस है, ये रिजेक्ट हुआ है या अप्रूव हो चुका है। तो यहाँ पर आप चेक भी कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो यहीं से आपको किया जाता है और यहीं से आपको दिखाएगा कि ये रिजेक्ट है या क्या कैंसिल किया, आप चेक कर सकते हैं। तो जैसे इस पर टैप करते हैं, यहाँ पर जो फॉर्म की सारी डिटेल आ जाती है, उसका तो व्यू एजेंट डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करना, तो यहाँ पर दिखाया जाता है कि देखिए आपका ये जो स्टेप पेंडिंग है। तो यहाँ पर अभी अपलोड हुआ है, अभी पेंडिंग ओपीएस है। तो जो इनके ऊपर के अधिकारी होते हैं वो अप्रूवल देते हैं, जब वो अप्रूवल दे देंगी तो वहाँ से आप अप्रूवल मिल जाता है। तो यहाँ से आपको देखिए डॉक्यूमेंट को दोबारा से चेक भी कर सकते हैं, अगर इसे देखना चाहते हैं वी पे क्लिक करके चेक भी कर सकते हैं। यदि किसी कारण से रिजेक्ट हो जाता है तो आप यहाँ से अपलोड भी कर सकते हैं। तो यदि आप सुबह दस बजे से लेकर यदि सुबह दस बजे से लेकर आप शाम के पाँच बजे तक यानी वर्किंग डे में अगर आईडी क्रिएट करते हैं तो आपका दो घंटे के अंदर आईडी पासवर्ड को मिल जाता है। अन्यथा आप अदरवाइज़ कोई टाइम पे करते हैं तो वो अगले दिन आपको आईडी पासवर्ड मिलता है। तो ये कुछ रहा आसान सा प्रोसेस, चाहे वो डिस्ट्रीब्यूटर या सब डिस्ट्रीब्यूटर, इसी तरह आईडी क्रिएट होता है, आप भी कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान सा तरीका है। साथ ही में स्पाइस मनी का Retailer बनना चाहते हैं तो आप मात्र एक सौ उनचास रुपये करके स्पाइस मनी की फुल सर्विस का लाभ ले सकते हैं। अभी ऑफर चल रहा है तो आप जल्द से जल्द कॉन्टेक्ट करके मुझसे आईडी ले सकते हैं। यदि आप स्पाइस मनी के सब डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हैं तो बहुत ही कम कॉस्ट में और बहुत ही कम यानी दस आईडी लेकर सब डिस्ट्रीब्यूटर बन सकते हैं और अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। यहाँ पर सब डिस्ट्रीब्यूटर को पर ट्रांजेक्शन मिलता है, यानी कि हर एक ट्रांजेक्शन पर और हर एक सर्विस पर कुछ ना कुछ कमीशन मिलता रहता है। तो मैंने आपको बता दिया किस तरह करना है। साथ ही में आप कोई भी चीज़ लेना चाहते हैं, सब डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हैं या Retailer बनना चाहते हैं, मुझसे कॉन्टेक्ट करके बन सकते हैं। तो ये रहा कुछ छोटा सा वीडियो। वीडियो अच्छा था वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर कोई डाउट हो, कोई कन्फ्यूजन मुझे कमेंट कर सकते हैं और किसी तरह की जानकारी लेना है तो मुझे कॉल कॉल कर सकते हैं, और अन्यथा आपको लेना है तभी कॉल करें। और पूछताछ के लिए और परेशानी के लिए कॉल ना करें, क्योंकि काफ़ी लोग जानकारी लेते हैं परेशान करते हैं, तो इसके लिए कॉल ना करें। आपको कोई डाउट हो और आपको शक लगता हो और काम करना हो तभी कॉल करें। तो चलिए मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।